हेलो दोस्तों, सब कैसे हो? सब बढ़िया, सब मौज? हाँ, आपको याद होगा हम banking कंपनी कर रहे थे। banking कंपनी में हम लोग वो पीएल account बनाना सीख गए थे। तो मैं चाहता हूं कि आज कुछ पीएल account के एक दो सम और प्रैक्टिस कर लेते हैं, फिर अगले कॉन्सेप्ट में चलते हैं। क्या बोलती पब्लिक, ठीक है ना? तो चलो बिना टाइम वेस्ट के आप आ जाओ। हमारे बुक में ये मिलेगा सम नंबर 26। आप जल्दी से इस सम नंबर 26 में आ जाओ और जल्दी से इसे पढ़ लो सर। सबसे बेस्ट होगा कि आप, अ, मुझे पॉज कर लो, इसको पढ़ लो और उसके बाद आगे देखो। मैं आगे चलता हूं सर। अगर आपको लगता है नहीं नहीं मैं भैया आपके साथ चलूंगा तो चलो मेरे साथ, कोई दिक्कत नहीं है। देखो क्या बोल रहा है, from the following information prepare the PL account of Jawahar bank limited for the year ended 31 March 11। अच्छा, also give necessary schedule. Schedule तो बनाना पड़ता ही है, तो पीएल account बनाना है। अब तुमको शेड्यूल याद होगा 13, 14, 15, 16। हाँ, 13 था वो इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट का, 14 था तुम्हारा अदर इनकम का, 15 था इंटरेस्ट एक्सपेंडेड का और 16 था ऑपरेटिंग एक्सपेंस। एक प्रोविजन होता था पर उसका कोई शेड्यूल तो होता नहीं था। आई होप ये सब याद है। पहला क्या मिल रहा है, interest earned on term loan. Interest earn किए तो इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट शेड्यूल 13 का बोल रहा है, ये शेड्यूल 13 का चर्चा चल रहा है, ठीक है सर चल जाएगा। फिर बोलता है आगे <clears throat> interest earned on term loan classified as NPA. भैया जो एनपीए क्लासिफाई हो जाता है उसका अर्न्ड नहीं कलेक्टेड लेना चाहिए। अब ये लोग तो ये टोटल अर्न्ड बोला है ना, तो इसके अंदर ये एनपीए वाला अर्न्ड भी घुसा हुआ है, इसके अंदर ये भी घुसा हुआ है सर। हम्म, पर ये तो गलत है सर, क्योंकि एनपीए का अर्न नहीं लेते, तो मैं इसको इस फिगर में से माइनस कर दूंगा। और इसके नीचे ही देखो interest received on term loan classified as NPA, तो रिसीव कितना है ये वाला फिगर, तो ये फिगर प्लस कर दूंगा। नहीं समझा, टर्म लोन का टोटल अर्न दे दिया, तो टोटल में से जो एनपीए का अर्न्ड है, अर्न्ड इन बेसिस में नहीं हो सकता, तो उसको माइनस कर देंगे और फिर क्या करेंगे, रिसीव बेसिस में उसको ऐड करके दिखा देंगे, काम खत्म। तो ये अपना शेड्यूल 13 का हिसाब हो गया। Interest on cash credit and overdraft, ये भी तो इंटरेस्ट अर्न्ड ही है भाई, तो ये भी शेड्यूल 13 में ही जाना चाहिए। Interest earn but not receive, earn हुआ रिसीव नहीं हुआ, cash credit and overdraft treated as NPA, तो भैया ये भी आपको माइनस कर देना चाहिए। ये लोग बोल रहे हैं अर्न तो कर दिए, तो इस फिगर के अंदर तो आ गया, किंतु ये रिसीव नहीं हुआ है, तो कलेक्टेड नहीं है, कलेक्टेड नहीं है तो इसको यूज नहीं कर सकते, तो हम लोग क्या करेंगे, माइनस कर देंगे सर।
समझ में आ गया होगा सर, मैं फिर से बोल देता हूं, कोई दिक्कत नहीं मुझे। मैं बोल रहा हूं बच्चे कि यहां पर ये जो इंटरेस्ट दिया हुआ है ये अर्न फिगर है, पर अपने लोग ये पहले ही कॉन्सेप्ट सीख रखे हैं कि banking कंपनी में जो परफॉर्मिंग एसेट होता है उसका अर्न्ड इनकम लेते हैं और जो नॉन परफॉर्मिंग होता है उसका कलेक्टेड लेते हैं। पर ये वाला जो बोल रहा है, बोल रहा है ये अर्न तो हो गया है एनपीए पे, कर कलेक्ट नहीं हुआ है, तो कलेक्ट नहीं होता इसे इनकम नहीं ले सकते। तो आप इसको जो 3854 है इसमें से लेस करके दिखाना, क्योंकि कलेक्ट नहीं हुआ, एनपीए है, कलेक्ट नहीं हुआ तो इनकम मान नहीं सकते सर। ठीक है, ठीक है, ओके ओके। फिर और क्या बोल रहा है बच्चे, और क्या बोल रहा है देखो, इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स, डिपॉजिट पे तो मुझे इंटरेस्ट पे करना पड़ता है, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, फिफ्टीन शेड्यूल 15 हो गया सर ये तो। Commission, commission income other income है schedule 14, profit on sale of investment other income है 14, प्रॉफिट ऑन रिवैल्यूएशन ये भी 14 है, किंतु इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट वो तो शेड्यूल 13 पे ही जाना चाहिए, शेड्यूल 13 पे आ जाना चाहिए इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट। समझ पा रहे हो ना? हम्म, हाँ भैया वो तो इंटरेस्ट अर्न के अंदर ही आता है ना, इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट के अंदर, वही बोल रहे हो ना? हाँ। अब सैलरी खर्चा है, ये ऑपरेटिंग एक्सपेंस 16, रेंट 16 ऑपरेटिंग में जाएगा, प्रिंटिंग भी 16, डायरेक्टर फीस भी 16, अरे ये लॉ चार्जेस होगा, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये भी 16 है, लॉ चार्जेस है। रिपेयर भी 16 होना चाहिए, इंश्योरेंस का खर्चा भी 16 है। तो ये सब तो 16 समझ में आने लग गया। आगे क्या बोल रहा है देखो, अदर इंफॉर्मेशन में make necessary provision on risk asset. क्या प्रोविजन बोल रहा है जरा देखने दो। बोलता है सब स्टैंडर्ड एसेट, सब स्टैंडर्ड एसेट। अच्छा प्रोविजन बनाना ये तो अपना सीखा हुआ है ना, provisioning norms. Sub standard asset, standard नहीं बोला है, सब स्टैंडर्ड कुछ नहीं बोला है तो सिक्योर्ड 15% प्रोविजन बनता है, और कुछ नहीं बोला तो बाकी सब सिक्योर्ड ही मानेंगे। डाउटफुल फॉर 1 ईयर पे होता था 25%, डाउटफुल फॉर 2 इयर्स मतलब more than 1 up to 3 years वाला 40% प्रोविजन होता है। लॉस एसेट पे 100% तो बन जाएगा प्रोविजन, कोई बड़ा बात थोड़ी नहीं। अब इसके नीचे इन्वेस्टमेंट दिया है, याद करो उसमें वैल्यूएशन लॉस निकलता था, उसके लिए लोग क्या बोला है, bank should not keep more than 25% of its investment as held for maturity. याद है H T M, H T M वही, मतलब 25% हेल्ड फॉर मैच्योरिटी है तो बाकी 75% हेल्ड फॉर वो सेल हो गया तुम्हारा, मतलब शॉर्ट टर्म है यार। It should be valued at cost और market value whichever is lower. The market value of its best 75% investment 9 lakh बोल रहा है, तो ठीक है 3700 टोटल इन्वेस्टमेंट है, उसका 75% तुम्हारा हेल्ड फॉर सेल है, तो इसका कॉस्ट कितना खड़ा हो रहा है, 3700 का 75% मतलब 2775 है।
यही है ना, 2775। ये कितना है फिगर इन थाउजेंड है, हाँ 2775 है, 27,75,000 आना चाहिए। अब इसमें बोल रहा है इसका मार्केट वैल्यू तुम्हारा कितना बोल रहा है, रुपीज 9 लाख है। ओहो, 9 लाख की मार्केट वैल्यू है। अगर मार्केट वैल्यू ही 9 लाख अगर खड़ा हो गया तो बाकी वैल्यूएशन लॉस होगा। तो समझ में आ रहा होगा यहाँ तक, और तो कुछ बोला नहीं है यहाँ पर। तो चलो सम को सॉल्व करना चालू करते हैं, जितना डेटा है उसके बेसिस में बनाना है। चलो बना लिया जाए, छोटा मोटा सा सम है, ऐसा कोई हाथी घोड़ा वाला बात नहीं है। नाम क्या था कंपनी का? कंपनी का नाम था Jawahar bank limited. Jawahar, J A W A H A R, Jawahar, Jawahar bank limited. मुझे बनाना है profit, profit, profit and loss account. उसके नीचे लिखेंगे for the year ended, for the year ended 31 March 11, 31 March 11। अच्छा जी, अब इसमें पीएल का जो फॉर्मेट है उसको स्टार्ट करो, रुकने से थोड़ी ना चलेगा। हाँ जी, यहाँ पर ये शेड्यूल होता था अगर आपको याद हो, और यहाँ आपका ये अमाउंट होता है। अब ये एक ही कॉलम होता है अमाउंट का, और ये मेरा करंट ईयर का होता है। कभी 2 साल का देते तो करंट ईयर और प्रीवियस ईयर दोनों का बनेगा। सर ऐसा सम हो सकता है, मैं कराऊँगा ना अगला सम। हाँ कम आता है तो क्या हुआ, मैं करा तो दूँगा ही, मैं छोड़ूँगा थोड़ी ना यार ऐसे ही। हम्म, सबसे पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं इनकम साइड से। इनकम में सबसे पहले अपना इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट का स्टोरी आएगा, इसका शेड्यूल नंबर 13 होता है। इसके बाद एक आता है अदर इनकम, जो कि शेड्यूल नंबर 14 आता है। इन दोनों का जब आप टोटल कर लेते हो तो ये टोटल इनकम आ गया, इसको हम लोग टोटल ब्रैकेट में ए लिखने का आदत रखे हैं। हाँ भैया, फिर उसके बाद भैया क्या होता है, एक्सपेंसेस। हम्म, एक्सपेंसेस लिखा सर, एक्सपेंसेस। इसमें भी 3 हेड था। सबसे पहला था इंटरेस्ट एक्सपेंडेड, याद है ना, जो इंटरेस्ट हमने पे किया डिपॉजिट वगैरह के ऊपर, ये 15 आता है। फिर एक बनता है ऑपरेटिंग एक्सपेंस, ऑपरेटिंग एक्सपेंस बनता है 16। फिर एक बनता है प्रोविजंस, और प्रोविजंस के लिए मैं पसंद करूंगा एक वर्किंग नोट, क्योंकि शेड्यूल नंबर तो होता नहीं है इसका। अच्छा, <clears throat> हम्म, ये करने के बाद हम लोग क्या लिखते हैं, टोटल बी, समझे, बी सिक्स नहीं है वो बी है, हाँ। <clears throat> उसके बाद हम लोग लिखते थे ऐसे profit after tax A minus B करके आएगा। अब जो आता था उसके साथ हम लोग प्लस करते थे, याद कीजिए आपका ओपनिंग बैलेंस, किसका opening balance, profit and loss का ओपनिंग बैलेंस। हम्म, अगर याद हो तो ये जोड़ देते थे। फिर एप्रोप्रिएशन स्टार्ट होता था, जोड़ने का जो इसमें एक तो आता था तुम्हारा वो ट्रांसफर टू स्टैट्यूटरी रिजर्व। हाँ, ये अपने लोग नियम पढ़ रखे हैं, 25% ऑफ करंट ईयर्स प्रॉफिट है, मतलब जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है ना इस साल का, उसका 25% बस। उसके बाद आता है मुन्ना एक, अ, ट्रांसफर टू अदर रिजर्व, अगर और कोई रिजर्व विजर्व बनाने बोला तो वो लिखना पड़ता है। और उसके बाद वो तुम्हारा डिविडेंड था, जो तुम अगर फाइनल डिविडेंड देता है या फिर कोई इंटरिम डिविडेंड देने का बात बोलता है तो वो सब है। अगर डिविडेंड देने का कोई चर्चा हो तो यहां दिखा दिया जाए। अब जो बच जाता है लास्ट में वो balance carried to balance sheet कहलाता है। ये होता है balance carried to balance sheet, balance carried to balance sheet, balance carried to balance sheet. ठीक है sir, balance carried to balance sheet हो गया। अब अपने को ना सारा शेड्यूल बनाना पड़ेगा। इतना दूर तो मेरे को लगता है आप लोग मेरे से पहले ही बना लिया, क्योंकि अब तो एक्सपर्ट बन गए इतना बार लिख के। अब एक काम करो, शेड्यूल बनाना चालू करते हैं। पहला शेड्यूल 13 है इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट का, शेड्यूल नंबर 13 interest and discount, schedule number 13 हाँ, मेरा इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट। चलो सब में चलो। Interest earned on term loan 17.26, interest earned on term loan, थोड़ा इनर करके लिखें, 17.26, इनर करके लिखता हूं, थोड़ा स्टाइल से लिखते हैं। Interest earned on term loan classified as NPA, ये हटाना है। Interest earned on term loan classified as NPA, ये अपना था मुन्ना 4.52, ये माइनस हो जाएगा और जो कलेक्ट हुआ है वो ऐड हो जाएगा। Interest received on term loan classified as NPA, interest received on term loan classified as NPA, ये फिगर है 2.04, ये जोड़ दो क्योंकि अर्न्ड फिगर हटा दो और ये वाला जोड़ दो, 17.26 माइनस 4.52 प्लस 2.04, मिला जुला के ये 14.78 बना है सर, ये फिगर देख लो। इसके अलावा है interest on cash credit and overdraft, interest on cash credit and overdraft, तो ये फिगर था अपना 38.54, 38.54 था, ठीक है। अब बोलता है interest earned but not received, interest earned but not received on NPA, NPA था ना ये लोग, हम्म, on cash credit treated as NPA 8.39, 8.39 हटा दीजिए, 38.54 है, हाँ ये वाला 38.54, 38.54 माइनस 8.39, 30.15, रिसीव नहीं हुआ तो इसको हटा दो, ये इनकम का पार्ट नहीं बन सकता, कलेक्टेड इनकम का पार्ट है, अनकलेक्टेड पार्ट नहीं, हटा दो। और तो शेड्यूल 13 वाला कोई आइटम था ही नहीं मुन्ना, अगर इनको जोड़ दें तो टोटल मिल जाएगा। अच्छा ये फिगर इन थाउजेंड्स था, आप देखे थे ना ऊपर में, हाँ फिगर इन थाउजेंड्स था, तो मतलब मैं ये जो लिख रहा हूँ ये सारा रुपीज इन थाउजेंड है, हाँ तीन जीरो हटा के है, थाउजेंड में है, rupees in thousand. 14.78 plus 30.15 मिला जुला के आ रहा है 44.93, फिगर इन थाउजेंड है।
44.93। थाउजेंड नहीं देना चाहिए था, थाउजेंड है कि टेन थाउजेंड? थाउजेंड ही बोल रहा है, ठीक है, हमको क्या फर्क पड़ता है। 44.93, 44.93 हो गया जी। देखो फिर क्या बोल रहा है, अदर इनकम शेड्यूल नंबर 14। चलो शेड्यूल 14 बनाओ, शेड्यूल नंबर 14 अदर इनकम। काफी सारा आइटम था शेड्यूल 14 का, हमने क्लासिफाई कर लिया था पढ़ते पढ़ते वक्त ही। तो एक तो सबसे पहला जो मिल रहा है वो है कमीशन 1.97, कमीशन, अरे कमीशन, हाँ जी 1.97। मैं एक छोटा सा रेक्टिफिकेशन करना चाह रहा हूँ, ये फिगर इन थाउजेंड्स नहीं है, फिगर इन लैक्स होगा, ठीक है। चलो अपना आंसर में कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, पर ये अच्छा नहीं लग रहा, मैं इसलिए बोल रहा हूँ। थाउजेंड होने से मतलब थोड़ा सा मजेदार नहीं बैठ रहा। चलो ठीक है, मैं ऊपर में बस फिगर इन थाउजेंड्स के जगह रुपीज इन लैक्स लिख देता हूँ, क्योंकि मेरे मन में खटक रहा है कुछ बात, इसीलिए। चलो छोड़ो, रुपीज इन लाख लिख दिया, उसके अलावा तो कुछ चेंज नहीं है। कमीशन के बाद अदर इनकम कौन है? Profit on sale of investment 11.76, profit on sale of investment 11.76। अच्छा, ओहो, एक तो छूट गया 13 का। Profit on revaluation 2.76, profit on revaluation, तुम लोग बोल रहा था हम सुने नहीं, of investment, profit on revaluation of investment at 2.76। हम्म, ठीक है, एक बार 14 कर लेते हैं और क्या बचा देख लेते हैं 14 में। नहीं, 14 में और कुछ नहीं है। 13 का एक तो बच गया था, ये वाला देखो, इन इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट 15.53। सर इसमें ठूस दे? नहीं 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 नहीं, अपने मन से कहीं भी मत ठूस देना, गड़बड़ हो जाएगा। हाँ, इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट ये रह गया था बच्चे अपना, एक तो बस डाल दो इसमें, बात किए थे पर वो छूट गया 15.53। सर ऐसे कैसे छूट गया? अरे भाई साहब आज थोड़ा सा ना हवा ढीला है, <clears throat> गला से समझ में आ रहा होगा, आज पूरा एकदम लता मंगेशकर वाला आवाज आ रहा है गला से, दिमाग खराब हो जाता है ये दवाई लेने से। फिर ये 60.46 है, ये 60.46 और ये वाला को भी ठीक कर लो ना फिर, और तो कुछ बचा नहीं है। 1.97 प्लस 11.76, 2.76, 16.49, 60 46, और ये, ये थोड़ा ठीक कर देते हैं, 60 46, 60.46, 16.49, 76.95 लाख, फिगर इन लैक्स है, लैक्स। चलो ये भी अच्छा है। आगे सर, आगे। हम्म, आगे बोलो सर। रेडी? इंटरेस्ट एक्सपेंस है, शेड्यूल नंबर 15 बनेगा। चलो शेड्यूल 15 बनाओ, शेड्यूल नंबर 15, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड। हम लोग जितना भी इंटरेस्ट पे करते हैं वो सारा यहाँ आ जाएगा, वो डिपॉजिट वगैरह पे नहीं करते हैं, याद है ना। हाँ देखो, इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट है 2720, इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट 2720, और क्या है देख लेते हैं भाई साहब। 15 में और क्या है, 15, 15, 15 में तो और कुछ नहीं मिल रहा सर, 15 में और कुछ नहीं है सर, तो ठीक है एक ही है 2720, तो मैं यहाँ ले जाके लिख दिया, अरे तेरी, यहाँ नहीं, यहाँ 2720, 2720। हाँ सर ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है, ठीक है ना, ओके। अब ऑपरेटिंग एक्सपेंस का था 16, वो यहाँ के 16, ऑपरेटिंग एक्सपेंस शेड्यूल नंबर 16, शेड्यूल नंबर 16, ऑपरेटिंग एक्सपेंस हम्म, अब जितना बच गया सब ऑपरेटिंग एक्सपेंस वाला ही आइटम बच गया। चलो खत्म करते हैं एक एक लेके यार, इतना क्या दिक्कत है। पहला है salary bonus and allowance 18.75, salaries bonus and allowance 18.75, rent taxes lighting 1.70, rent taxes and lighting 1.70, printing and stationery 0.75, printing and stationery 0.75, directors fees allowance expense, directors fees allowances expense 1.33 था। हम्म। Law charges 0.22, law charges 0.22, law charges, repair and maintenance 0.18, repair and maintenance 0.18, insurance 0.30, insurance 0.30। तो हो गया, खत्म खत्म खत्म, ठीक है। अब इसको टोटल मारिए सर, eighteen three, eighteen point seven five plus one point seven plus point seven five plus one point three three plus point two two plus point one eight plus point three. ये शायद 23.23 आ रहा है। 18.75 plus 1.7 plus 0.75 plus 1.33 plus 0.22 plus 0.18 plus 0.3, हाँ 23.23। तो मैं इधर आ गया लिखने के लिए 23.23, 23.23। अब ले चले चलते हैं प्रोविजन में। अब प्रोविजन में सब ठीक है ना भैया? आप फिर से एक चीज मिस करा दी हम लोग का। क्या मिस करा दिए भैया? ये वैल्यूएशन लॉस अगर आता तो आप उसको लेना चाहिए था ना। कहाँ लेना चाहिए था? तो अदर इनकम में लेना चाहिए था। ओहो, अदर इनकम में वो भी जाता है, तो भैया आप ना कुछ भी करा रहे हो। ओहो, अदर इनकम में वो भी जाता है, मतलब तुम ये बोलना चाह रहे हो कि जो अदर इनकम है इसमें एक आइटम में और लिखूं वैल्यूएशन लॉस के नाम से। हाँ, अगर होना भी तो चाहिए वैल्यूएशन लॉस। हम्म, देख लें क्या वैल्यूएशन लॉस है कि नहीं है। अच्छा देख लेते हैं। बाय द वे सुनो ना, यहां पर ये पॉइंट मिस हो गया था, आप समझ गए होंगे, पॉइंट मिस हो गया था। तो अगर वैल्यूएशन लॉस चेक करना है तो एक बार वैल्यूएशन लॉस रफ में चेक कर लेते हैं, आता भी है कि नहीं आता है। हाँ, क्योंकि वैल्यूएशन लॉस होगा तो ही आएगा, नहीं तो नहीं आएगा ना। अगर 37 लाख का आपका इन्वेस्टमेंट है, उसमें 75% हेल्ड फॉर सेल है, 37 का 75%, अच्छा आएगा वैल्यूएशन लॉस 27.75 लाख है और 9 लाख इसका मार्केट वैल्यू हो गया, तो लोअर तो 9 लाख है, तो 18.75 का वैल्यूएशन लॉस आएगा। ठीक है, मैं यहां लिख देता हूं वैल्यूएशन लॉस, एक लाइन का खेला है। लो जी, valuation loss on held for sale 37 lakh का 75%, ये कॉस्ट हो गया, मार्केट वैल्यू 9 लाख आ गया, डिफरेंस 18.7। अब हैप्पी मैं आज कट गया दो जगह, इट्स ओके, अगले बार कभी जिंदगी में नहीं कटेगा सर, अगले बार जिंदगी में कहीं ना कटे। ओहो ओहो, लो 35.24 हो जाएगा। सर आप फिर से गलत करा रहे हो, क्यों सर? आप बेवकूफ मत समझो, ये वैल्यूएशन लॉस है, ये हमको पता माइनस होता है। अच्छा माइनस होता है क्या? ओ अच्छा, 1.97 प्लस 11.76 प्लस 2.76 माइनस 18.75। उरी बाबा, ये तो नेगेटिव फिगर आ गया 2.26 का। सर अदर इनकम नेगेटिव हो गया सर, मैं क्या करूं बता, लॉस ही ज्यादा हो गया आपका तो। तो ठीक है, आप पहले इसको यहां तक रेक्टिफाई करो, फिर मैं करा देता हूं। होता है सर, ये सब कुछ सम है जहां पर दिक्कत होता है। मैं जो पॉइंट्स बता रहा हूं ना, यहीं पर आपके भी मिस्टेक होंगे। ये सब क्यों करा रहा हूं पता है? जिससे आपका दिमाग में टक करके अचानक से लगे और लगे अरे यार ये सब जगह तो मिस्टेक हो सकता है, यही सब जगह होता है बच्चे मिस्टेक। चलो एनीवेज 2.26 नेगेटिव में है, इधर आओ। यहां पर मैं नया स्टाइल क्या सिखाने वाला हूं कि आपका इनकम नेगेटिव में भी आ सकता है। समझो मेरा बात को मुन्ना, इनकम नेगेटिव में भी लिखा जा सकता है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ये सोचते हैं इनकम क्या नेगेटिव में आ सकता है। देखो आ गया 58.2 आ रहा है।
अच्छा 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 ठीक है, मतलब इनकम भी नेगेटिव हो सकता है सर, बिल्कुल हो सकता है सर, बिल्कुल हो सकता है। मैं यही सिखाने के लिए सम लिया हूँ और कोई रीजन नहीं है। चलो आ जाओ, ये वाला भी हो गया। अच्छा प्रोविजन में तो सिर्फ टेक्निकली एक ही प्रोविजन है तुम्हारा, तो दो दो वर्किंग करके क्या मतलब है? वर्किंग नोट वन में ही सल्टा दो ना, खत्म करो बात को। वर्किंग नोट वन में ही सल्टा के खत्म करो। कैलकुलेशन ऑफ प्रोविजन, और वो भी प्रोविजन ऑन एडवांसेस ही तो है। अब मैं आपको ये सब के लिए क्या बताऊं, इतना सारा सम कर लिए, अब आप बोलेंगे आपको प्रोविजन फॉर एडवांसेस नहीं करना आता है, तब तो मजा ही है फिर। मैं हेडिंग वेडिंग नहीं लगाना, अब तुम कर लो। सब स्टैंडर्ड एसेट दिया था उन्होंने, मुझे देखने दो, ये रहा सब स्टैंडर्ड एसेट पंद्रह लाख का। उसके बाद है डाउटफुल वन ईयर, डाउटफुल ये सिक्योर्ड वाला पोर्शन का बात चल रहा है, ठीक है ना। एक तो था अप टू वन ईयर, एक तो वो लोग टू ईयर दिया है, मतलब वो more than one up to three year के केस में जाएगा, और एक लॉस एसेट बैठाया है। अच्छा देख लो यहां पर है doubtful for one year seven, up to one year seven है, टू इयर्स टू पॉइंट फोर, और ये आपका जो लॉस एसेट है पॉइंट सिक्स फाइव था। स्टैंडर्ड का पंद्रह परसेंट है, सब स्टैंडर्ड का पंद्रह परसेंट है, ये वाला पच्चीस परसेंट, ये हो गया चालीस परसेंट और ये हो गया hundred percent provision. Fifteen into fifteen percent two point two five, seven into twenty five percent one point seven five, two point four into forty percent point nine six, point six five into hundred percent point six five, total कर लीजिए फाइव पॉइंट सिक्स वन का प्रोविजन बन रहा है। माय गुडनेस, फाइव पॉइंट सिक्स वन का प्रोविजन बन रहा है, फाइव पॉइंट सिक्स वन हो गया, फाइव पॉइंट सिक्स वन। ठीक है सर आगे चलो। तो मैं यहां पर आगे चला फाइव पॉइंट सिक्स वन लिखने के लिए, फाइव पॉइंट सिक्स वन। कोई प्रोविजन फॉर टैक्स वैक्स का तो चक्कर आया ही नहीं, क्योंकि टैक्स का बताया नहीं कितना रेट है, मैं क्या करूं। Twenty seven point two plus twenty three point two three plus five point six one, सब मिला के आ रहा है फिफ्टी सिक्स पॉइंट जीरो फोर। इनकम आ जाएगा माइनस फिफ्टी एट पॉइंट टू कर लो तो टू पॉइंट वन सिक्स का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है। ओपनिंग पीएल बैलेंस तो है ही नहीं, तो टोटल भी यही है। तो करंट ईयर का जो प्रॉफिट है उसका पच्चीस परसेंट स्टैट्यूटरी रिजर्व बनेगा, इसका पच्चीस परसेंट होता है जीरो पॉइंट फाइव फोर। कोई आदर रिजर्व नहीं है, कोई डिविडेंड नहीं है।
कर कर के लास्ट में बचेगा 1.62। लो मैं दिखा दिया सर कैलकुलेशन, हल्का सा तेजी के साथ क्यों, उम्मीद के साथ कि आपने पिछला जितना भी समाप्त कर रखे होंगे। कहाँ का अटकने वाला पॉइंट है वो मैंने जानबूझ के गड़बड़ करके दिखाया आपको और आप उसको ठीक कर लिए, क्योंकि कुछ बच्चे मुझे पता है मेरे से पहले करना चालू कर देते हैं, तो इसलिए मैं वो सब करता हूं। चलो अब एक बढ़िया सम करके दिखाता हूं सर, बढ़िया सम, उसके बाद पीएल के बाद फिर दूसरा कोई कॉन्सेप्ट करेंगे। सम नंबर 9 में आ जाओ, आओ सर मैं दिखाता हूं आपको, सम नंबर 9 में आ जाओ सर। कहां गया मेरा सम? ल ल ल ल ल ल ल ल, हाँ देखो आ गया सम नंबर 9। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है, इसमें 2 साल का फिगर दिया हुआ है। देखो प्रीवियस ईयर और करंट ईयर, तो अमाउंट का 2 कॉलम बनाएंगे, पहले करंट ईयर का, उसके बाजू में प्रीवियस ईयर, ठीक है। From the following information prepare PL account of Modern Bank Limited as on 31/3/11। तो 31/3/11 करंट ईयर है, 31/3/10 लास्ट ईयर होगा, प्रीवियस ईयर। अब यहां पर आइटम्स वाइटम्स दे रखा है, नीचे कुछ अदर इंफॉर्मेशन भी बोल रहा है, चलो देख लेते हैं कि करके कौन सा हेड में आएगा, वही तो देखना है, कौन सा शेड्यूल में आएगा। इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट शेड्यूल 13 होता है, इनकम ये भी उसी में जाएगा शेड्यूल 13 में। Interest on balance with RBI 13 में है, commission exchange brokerage other income 14 है, profit on sale other income 14 है, इंटरेस्ट ऑन डिस्काउंट ये 15 है, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड है, interest on RBI borrowings, borrowings लिया था उस पर इंटरेस्ट पे किया है, ये भी इंटरेस्ट एक्सपेंडेड है। Payment to and provision for employees, ये तुम्हारा सैलरीज का पेमेंट है 16 ऑपरेटिंग, रेंट भी 16, प्रिंटिंग भी, advertisement, depreciation, director fees, auditor fees, क्योंकि बाकी सारा खर्चा तो ऑपरेटिंग एक्सपेंस 16 में ही घुसता है। लॉ चार्जेस भी वहीं जाएगा, पोस्टेज भी वहीं जाएगा, इंश्योरेंस भी वहीं जाएगा, रिपेयर भी, सब खर्चा है सर, इसमें ज्यादा मुझे बोलना नहीं है, सब शेड्यूल 16 ऑपरेटिंग में घुस जाता है। अच्छा जी, आगे और क्या है, ऑल्सो गिवन नेसेसरी शेड्यूल, ठीक है, क्या बोल रहा है, other information, the following items are already adjusted with interest and discount credit balance. बोल रहा है ये जो इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट का फिगर है ना, इसके साथ ये सब एडजस्ट हो गया है, बाकी नीचे 4 आइटम एडजस्ट मतलब माइनस कर दिया इसके साथ। क्या माइनस कर दिया भाई, देखो क्या कर रहा है, बोलता है tax provision, provision for tax वहां से माइनस कर दिया, गधेड़ा कहीं का। प्रोविजन फॉर टैक्स कोई इंटरेस्ट से माइनस नहीं होता है, वो तो प्रोविजन का हेड में होता है। तो टैक्स माइनस कर दिया मतलब टैक्स एडजस्ट कर दिया मतलब माइनस कर दिया, ये तो गलत है भाई। टैक्स कभी भी इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट में नहीं जाता है, तो हमको इसको जाके ना शेड्यूल नंबर 13 के साथ ऐड कर देना चाहिए और इसको फिर प्रोविजन वाले हेडिंग में लेके जाना चाहिए।
समझ में आ गया? हम्म। ऐसे देखो और एक गलती किया है, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट। अब ये भी प्रोविजन है, ये इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट का पार्ट नहीं है। पहले आप माइनस कर दिए तो इसको ठीक करने के लिए एड बैक करेंगे, शेड्यूल 13 में जाके एड बैक कर देंगे, ठीक हो जाएगा, गलती से माइनस कर दिए थे, और इसको फिर प्रोविजन में ले जाना। Loss on sale of investment, profit and loss on sale of investment other income के हेड में आता है। तो अदर इनकम से ये लोग बोलना चाह रहा है, वो लोग अदर इनकम में जाना चाहिए, पर ये लोग इंटरेस्ट में ले लिया है तो गलत कर दिया है। तो इंटरेस्ट में ले लिया मतलब लॉस है तो माइनस कर दिया, तो ठीक करना है तो प्लस कर देना पड़ेगा। किंतु ये जाएगा कहां पर, फिर इसको लेके कहां जाना पड़ेगा? कर तो देंगे शेड्यूल 13 में प्लस, किंतु इसको लेके कहां जाना है? ये शेड्यूल 14 में जाता है, अदर इनकम में घुसा देंगे। और rebate on bill discounted minus किया है, ठीक ही किया है, कुछ नहीं बोल रहा है, मतलब ये क्लोजिंग रिबेट है। याद करो ओपनिंग रिबेट प्लस होता था, क्लोजिंग रिबेट माइनस। तो ये जो कर रखा है ये चार ठो एडजस्टमेंट में से एक एडजस्टमेंट सही कर रखा है, बाकी सब गलत कर रखा है। इसके अलावा आपको बोल रहा है देखो स्टैट्यूटरी रिजर्व बनाना पड़ेगा 25%, नहीं बोलता तो भी बनाना पड़ता। And 5% of profit transfer to revenue reserve, वो जो आधा रिजर्व बनाते हैं ना, इस बार बोल रहे हैं रेवेन्यू रिजर्व में ट्रांसफर कर दो 5%, तो इस बार कर देंगे, क्या दिक्कत है, डिविडेंड देने कुछ बोला नहीं है। तो मेरे ख्याल से सब में फिर से कोई दम नहीं है, बट 2 साल का डेटा दिया है इसीलिए हमको बना के दिखाना पड़ेगा आपको। तो मैं आपके लिए कर रहा हूं क्वेश्चन नंबर 9, नाम था modern bank limited, modern bank limited, modern bank limited. हाँ जी sir, profit and loss account for the year ended, for the year ended 31st March 11, 31st March 11, for the year ended 31st March 11. पहले फॉर्मेट बना लो, उसके बाद बाकी कुछ चर्चा होगा। शेड्यूल रुपीज इन थाउजेंड था, ठीक है। सबसे पहले लिखना चालू करो इनकम्स। इनकम में सबसे पहला जो शेड्यूल बनेगा वो है interest and discount. Sir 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 format में गड़बड़ है, क्यों सर? आप बोले थे ना 2 साल का फिगर है तो एक और कॉलम बनाना पड़ेगा। वो अच्छा अच्छा अच्छा, एक और कॉलम तुमको याद है, हम सोचे कि हम बहका देंगे, हाँ, कुछ भी बोलेंगे तो मान जाएंगे ना, एक और कॉलम बनाइए चुपचाप। अच्छा अच्छा, तो भैया भैया फिर, फिर कैसा लगेगा देखने में? अरे क्या देखने में क्या, यही तो है, कुछ नहीं, शेड्यूल है, मेरा बात समझ लो। पहले बनता है करंट ईयर का, उसके बाद, उसके बाद बनता है प्रीवियस ईयर का, दो कॉलम है सर, मैं ये बताना चाहता हूं।
सर अभी तो हम एक ही कॉलम बना लिए थे, एक और कॉलम बनाना पड़ेगा। हाँ, तो बस यही है और कुछ नहीं, ज्यादा लिखना है। सुनो ना, करंट ईयर है 31/3/11, तो आप चाहो ज्यादा मन करे तो यहां लिख लो 31/3/11, तो इसके पहले वाला क्या हो जाएगा 31/3/10। समझ में, और कुछ नहीं है, फॉर्मेट तो सेम ही है यार। ये शेड्यूल 13 आएगा, उसके बाद अदर इनकम शेड्यूल 14, ये टोटल कर लो, टोटल ए। इनकम के बाद आपका आएगा एक्सपेंस। एक्सपेंस कौन सा आ रहा है मुन्ना, मैं देखो देखने दे, देखने दे, देखने दे, देखने दे। इंटरेस्ट एक्सपेंडेड। एक्चुअली होता क्या पता है, जब तुम्हारा खांसी सर्दी आए सब कुछ हो जाए ना, बुखार उखार, उसके बाद वो जो दवाई देता है ना, उसे माथा पर एकदम पकड़ लेता है, कैसा पकड़ा हुआ माथा है। हम्म, ऑपरेटिंग एक्सपेंस 16, और एक प्रोविजन है, हाँ सब में था प्रोविजन, वर्किंग नोट में इकट्ठा करके दिखा देंगे, चाप मतलब वर्किंग नोट में दिखा देंगे। अब ये जो है ना, इसका नाम देंगे टोटल बी। सबसे पहले इसमें आता है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। और मजा का बात क्या है, इस बार ना 2 साल का है, पहले प्रीवियस ईयर का निकालेंगे, वो प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग निकलेगा, उसके बाद ओपनिंग बन जाएगा इस साल का। सर क्या बोले, नहीं समझ में आया, इट्स ओके, अभी मैं करूंगा सब समझ में आएगा। सर समझ में आ गया, आप बहुत अच्छे बच्चे हैं। तो हमको नहीं समझ में आया तो हम गंदे बच्चे हैं सर? नहीं नहीं जी, ये जो टोटल आएगा इसमें से पहला है ट्रांसफर टू स्टैट्यूटरी रिजर्व। इस बार एक और रिजर्व में ट्रांसफर करने बोला है sir, transfer to revenue reserve बोला था, मुझे याद है, revenue reserve, transfer to revenue reserve. और एक तो वो डिविडेंड वाला आता है, दिया नहीं है सब में, पर लिख दो, वो तुम्हारा या तो फाइनल डिविडेंड होगा या तो इंटरिम डिविडेंड। माइनस करके जो बचेगा वो है balance carried to balance sheet, जो बचेगा वो है balance carried to balance sheet.
ये लो, ये रहा फॉर्मेट सर। सर फॉर्मेट तो आपसे पहले बना के चुपचाप बैठ गए हम लोग। हाँ मुझे पता है आप फॉर्मेट पहले से बना के बैठे हैं, तो अब एक काम करते हैं, आगे चलते हैं थोड़ा सा। हाँ सर आगे चलो ना, क्या करना चाहते हो आप? अब शेड्यूल बनाना यार, करना क्या चाहते हो, मेरे को क्या मन है? इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट शेड्यूल 13, तो मैं चला schedule number 13, interest and discount. बस मैं इतना ही बोलना चाहूंगा क्योंकि 2 साल का डेटा दिया है तो यहां पर दो-दो साल का कॉलम बनेगा सर। इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट हो गया ना। अच्छा मैं बोल रहा हूं 2 कॉलम बनाने लेना, क्योंकि एक तो करंट ईयर का बनेगा मुन्ना और एक प्रीवियस ईयर का। बस यहीं पर धोखा मत खाना। अब एक एक आइटम लेने दो मुझे, हड़बड़ाओ मत, हड़बड़ाओ मत, पहले लेने दो। इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट मैंने लिखा पहले आपके लिए, interest and discount current year का 2045 और प्रीवियस ईयर का पड़ोसी है 1427। देख लो सर, समझ में आ गया। Income from investment, income from investment 112 114, 112 114। Next और है देखो interest on balance with RBI, interest on balance with RBI, interest on balance one one seven, one seven seven, अच्छा 155, ठीक है। अच्छा 13 का तो यहां कुछ नहीं है, पर नीचे कुछ एडजस्टमेंट्स थे जो गलती हो गया था उनसे, वो मुझे ठीक करना है। क्या गलती हो गया था? वो टैक्स प्रोविजन, प्रोविजन का चीज है, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट वो प्रोविजन में लेना चाहिए, loss on sale of investment वो अदर इनकम का आइटम है, वो गलती से यहां से ये लोग माइनस कर दिया, तो हमको ऐड करना पड़ेगा, सब रेक्टिफिकेशन है। तो आपको क्या करना चाहिए, पहले एक बार यहाँ टोटल कर लेना चाहिए। स्टाइल बताता हूं मैं आपको। 2045 112 177, we are at 2334 1427 plus 114 plus 155 1696। अब मैं एड बैक कर रहा हूं आपके रेक्टिफिकेशंस को।
मैं लिखा रेक्टिफिकेशन, रेक्टिफिकेशन, रेक्टिफिकेशन में पहला है टा-, ये गलती कब हुआ तो पता ही नहीं है। अरे सर करंट ईयर में हुआ है, गजब बात करते हो। हाँ तो करंट ईयर में एडजस्ट करना, इसीलिए पूछा। पहला टैक्स प्रोविजन है, हाँ पर इसको मैं लेके जाऊंगा जब मैं वो वर्किंग नोट बनाऊंगा प्रोविजन का। 148, अच्छा, provision for doubtful debt 92, provision for doubtful debt 92। और मुन्ना एक तो है loss on sale of investment 12, loss on sale of investment 12 है। भैया वो रिबेट माइनस किया उसको एड बैक नहीं करेंगे? अरे नहीं यार, वो तो क्लोजिंग रिबेट है और क्लोजिंग रिबेट तो एडजस्ट होता ही है यार इनकम में, वो तो ठीक ही किया है, उसमें थोड़ा ना कोई गलती कर दिया। हम्म, बात तो सही बोल रहे हो। बस two three three, two three three four plus one forty eight plus ninety two plus twelve, तो ये फिगर बन गया two five eight six one six nine six, two five eight six one six nine six, two five eight six one six nine six, two five eight six. Sir नाच क्यों रहे हैं? अरे हो गया मेरा, तुम्हारा हो गया, मैं तुम्हारे लिए वेट कर रहा था। ओ तो लिखो ना जाके फिर two five eight six one six nine six, ठीक है। अब अदर इनकम में आ जाओ, schedule 14, schedule 14 other income, schedule 14 other income, दो कॉलम बना लो, करंट ईयर प्रीवियस ईयर। देखने दो अदर इनकम में commission exchange and brokerage 712, commission exchange and brokerage current year में 712 था, प्रीवियस ईयर 722, 722। Profit on sale of investment, profit on sale of investment, profit on sale of investment 122 12, 122 previous year का 12। नेक्स्ट 14 में तो ये सब तो और कुछ नहीं है, पर 14 में अदर इनकम में एक रेक्टिफिकेशन है इसका, loss on sale of investment भी आएगा ना, तो आप चाहो तो इसको पहले यहां रख दो, सात सौ बारह एक सौ बाईस जोड़ दिया, eight thirty four seven twenty two और बारह सेवन थर्टी फोर। और अपने को करना था एक और था क्या, loss on sale of investment, loss on sale of investment, ये तो माइनस हो जाएगा ना करंट ईयर का, तो माइनस कर देंगे, ट्वेल्व, ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस हो जाएगा। हाँ तो ले लो ना, माइनस करो, खत्म करो लॉस को। Eight thirty four minus twelve, eight twenty two, eight twenty two seven thirty four, eight twenty two seven thirty four, eight twenty two seven thirty four, eight twenty two seven thirty four. अब इंटरेस्ट एक्सपेंडेड का बनाना पड़ेगा शेड्यूल फिफ्टीन, शेड्यूल फिफ्टीन इंटरेस्ट एक्सपेंडेड, वही दो कॉलम बनाना, एक करंट ईयर और एक प्रीवियस ईयर। एक एक करके देखता हूं फिफ्टीन का। Interest on deposit, interest on deposit, हौले हौले चलते रहो। Eight twenty two six one two, eight twenty two six one two. Interest on RBI borrowings, interest on RBI borrowings, interest on RBI borrowings one forty seven one twenty seven, one forty seven one twenty seven. अच्छा, इसके बाद पंद्रह तो और ये सब कुछ नहीं है, और पंद्रह में कोई एडजस्टमेंट भी नहीं था ना, तो ठीक है टोटल कर लो। ये आ रहा है nine six nine six one two plus one two seven seven three nine, nine six nine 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 seven three nine. अब आएगा ऑपरेटिंग एक्सपेंस, अब जोड़ना है बैठ बैठ के। अब आपके लिए देखो, अब इतना डिफिकल्ट नहीं लगेगा आपको, अब आप कर रहे हो तो इतना डिफिकल्ट नहीं लगेगा जितना पहले लग रहा होगा। हाँ, अगर आप रेगुलर बेसिस में क्लास कर रहे हो, एक एक महीना बाद अगर क्लास कर रहे हो तब तो मतलब ही नहीं है। लो जी, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। अब वही दो कॉलम बना लो, करंट ईयर प्रीवियस ईयर। अब मुझे एक एक करके लाइन में लेने दो सर, क्या क्या है। हाँ, 16 तो इधर और कुछ नहीं है, बस इधर से उठाना है सब लाइन से। Payment to and provision for employ, payment to and provision for employ. Employ को देना मतलब सीधा बात है यार, सैलरी वैलरी है और क्या। 855 727, 855 727, करंट ईयर प्रीवियस ईयर का data. Next, rent taxes lighting, rent taxes and lighting, rent taxes lighting 179 158, 179 158. Printing and stationery, printing and stationery 212147, 212147. Advertisement and publicity, advertisement and publicity, advertisement and publicity 98112, 98112. जरूरत पड़े तो यहाँ पॉज करके लिख लो, क्योंकि देख देख के कॉपी करना है सर, मैं उसमें कितना टाइम लगाऊं बताओ, आपके लिए आप ही को खराब लगेगा। डेप्रिसिएशन, अगला है डेप्रिसिएशन। हाँ सर, डेप्रिसिएशन में है 98 98। वाह, लगता है स्ट्रेट लाइन मेथड है, हर साल डेप्रिसिएशन सेम है। Director fees 212148, director fees 212148, director fees 212148। Auditor fees, auditor fees कितना है देखो, 110, 110। ऑडिटर कितना अच्छा, फीस ही नहीं बढ़ाया, कितना अच्छा ऑडिटर है। Law charges, law charges 152.50, 152 and 50। Postage, telegram, telephone Postage, telegram and telephone. Sir ऐसे कैसे डर गए, मेरा तो हार्ट अटैक आ जाएगा सर। हाँ तो थोड़ा ध्यान दो ना, 6248, ध्यान नहीं दोगे तो नहीं बोलेंगे क्या? <laughs> अच्छा, इंश्योरेंस, इंश्योरेंस सर क्या? Insurance 52 and 42, 52 and 42। Repair and maintenance, repair and maintenance, repair and maintenance, repair and maintenance 66 and 57, 66 57। और तो यहां कुछ है नहीं सर। हम्म, <clears throat> सॉरी। तो मैं जो बोल रहा था बच्चे, यहां तक तो आपका हो गया, और तो कुछ बचा नहीं है ऑपरेटिंग में, तो बस बस सर बस एक बार टोटल लगा लो सर, टोटल लगा लो। 855 plus 179 plus 212 plus 98 plus 98 212 110 152 62 52 66 2096 आ रहा है, चेक कर लो 2096। और बाजू वाला का भी टोटल करना है मुझे, 727 प्लस 158 147 112 98 148 110 50 48 42 एंड 57 1697। देख लो एक बार, ठीक है सर, मेरे को तो ठीक ही लग रहा है। 2096 1697, 2096, 2096 1697। प्रोविजन का तो वर्किंग नोट बना लो। और मजा का बात है, प्रोविजन वो लोग गलती से इनकम इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट में डाल दिया था। प्रोविजन का रेडीमेड फिगर है, बस प्रोविजन हेड में डालेंगे, काम तमाम करेंगे। तो चलो एक वर्किंग नोट 1 बना लो सर, शेड्यूल 16 भी हो गया है, वर्किंग नोट 1 प्रोविजन का। और मैं वही समझा रहा हूं आपको, दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो मेहनत नहीं करना, इसे उठा के लिखना है। ये देखो ये लोग यहां ले रखा है, हाँ गलती से शेड्यूल 13 में नहीं डाल दिया था बस। हम्म, कौन कौन सा, दो दो प्रोविजन था, एक कचरा था मैं हटा दिया। एक तो है टैक्स प्रोविजन 148, एक तो है टैक्स प्रोविजन, टैक्स प्रोविजन 148, एक करंट ईयर का है by the way, previous year का कोई प्रोविजन का डेटा नहीं दिया तो नहीं है तो नहीं है, जीरो है, मैं क्या करूं। और एक तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट 92 है करंट ईयर का, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट 92, प्रीवियस ईयर का नहीं दिया, नहीं दिया तो नहीं है, मैं कहां से लाऊं यार। सब में कोई प्रोविजन फॉर टैक्स मैक्स तो बोला नहीं है, इसको तो शेड्यूल 14 में ले ही लिया अदर इनकम में, रिबेट का काम हो ही गया है बस, और कुछ नहीं बचा, और कोई प्रोविजन नहीं है। मन तो था प्रोविजन फॉर टैक्स दे देता तो मैं निकाल लेता प्रॉफिट बिफोर टैक्स के ऊपर, याद होगा तुमको। हम्म, तो 148 प्लस 92, दिस इज 240, 240, 240, 240, 240, 240। सर ये तो मजेदार है 240। हाँ तो मैं बोल तो रहा हूँ मजेदार है, मजेदार है, मजेदार है। 240 और 0 निकल गया, आ जाओ इधर भी 240 और 0, मैं लिख दिया एक तो 240 और एक 0, टोटल कर लो यार, 969 प्लस 2096 प्लस 240, 3305, 739 प्लस 1697, 2436, ये टोटल निकल गया इधर। इनकम का नहीं क्या था, पच्चीस छियासी प्लस एट ट्वेंटी टू, three four zero eight, sixteen ninety six plus seven thirty four, twenty four thirty. Profit after tax, सुन अब मेरा बात सुनो, 2 साल का डेटा मैं बोल रहा हूं, पहले प्रीवियस ईयर का कॉलम को फिल करो, क्योंकि प्रीवियस ईयर का जो क्लोजिंग पीएल का बैलेंस होगा ना, वो करंट ईयर का ओपनिंग पीएल का बैलेंस बनेगा, फिर ही मजा आएगा सर सब में। सर नेट प्रॉफिट तो निकाल ही सकते हैं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दोनों का, हाँ वो निकाल लो, वो कोई दिक्कत नहीं है। 3408 माइनस 3305, ये तो 103 आ रहा है, और वाला 2430 माइनस 2436, ओ माय गुडनेस, माइनस सिक्स है, माइनस सिक्स। पिछले साल का कोई ओपनिंग पीएल का बैलेंस नहीं दिया, तो टोटल भी आपका माइनस सिक्स है। पिछले साल स्टैट्यूटरी रिजर्व बनना चाहिए पिछले साल का प्रॉफिट का 25%, पर पिछले साल तो लॉस था, तो कोई स्टैट्यूटरी रिजर्व भी नहीं बना होगा, कोई आदर रिजर्व भी नहीं है, कोई डिविडेंड ही नहीं है, तो अपना क्लोजिंग बैलेंस ही माइनस सिक्स था, balance carried to balance sheet. पिछले साल का जो पीएल का क्लोजिंग बैलेंस है ना, वही इस साल का ओपनिंग बैलेंस बनेगा माइनस सिक्स। मैं यही समझाने की कोशिश कर रहा था सर लास्ट कुछ क्लासेस से, तो ये भी ठीक है। अब तुम देखो 103 माइनस सिक्स, यानी अभी बांटने के लिए प्रॉफिट बचा कितना है, 97।
अब स्टैट्यूटरी रिजर्व क्वेश्चन में बोला था 25% बना लेना, नहीं बोलता तो भी बनाते। करंट ईयर प्रॉफिट 103 का 25%, 103 का 25%, दैट इज 25.75। करंट ईयर के प्रॉफिट का 5% बनाना है रेवेन्यू रिजर्व, तो हम लोग 5% बनाएंगे, 103 का 5%, 5.15। 97 माइनस 25.75 माइनस 5.15, दैट इज कितना बच रहा है? 66.1, 66.1। बोलो ठीक है क्या? बोलो यहां तक ठीक है? Okay sir, okay okay sir, okay okay okay. बस और क्या, सम खत्म हो गया। तो इसी के साथ ये वाला काम भी खत्म हो गया। अब एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, उसको कराते हैं, फिर क्लास फिनिश करते हैं। मैं उम्मीद करता हूं ये समझ में आ गया होगा सम। 2 साल का दे दे तो कैसे करना है। अब एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, जल्दी से कर लेते हैं। दैट इज मेरे लिए ये कॉन्सेप्ट नंबर 9 है, जिसको हम लोग बोलते हैं बिल्स फॉर कलेक्शन। अब इसका जो accounting में जब दिखाऊंगा ना, इसको हंसना मत सर, प्लीज हंसना मत, ऐसा भी accounting कोई करता है क्या, हंसना मत, बट सुन लो, काम हो जाएगा। फ्री का मार्क्स देता है सर इसमें। मैं बताता हूं सर क्या फ्री का मार्क्स है क्या नहीं है, मैं आपको बताता हूं ये क्या कॉन्सेप्ट है। आप बचपन में जब बिल्स ऑफ एक्सचेंज चैप्टर पढ़े होंगे तो बिल्स फॉर कलेक्शन का फंडा सुने होंगे। बिल्स फॉर कलेक्शन में होता क्या है समझो। मान लो मैं, मैं, मैं हूं और एक बैंक है, ये मैं हूं, मेरे हाथ में एक बिल्स रिसीवेबल है जिसका मैच्योरिटी 3 महीना बाद है, ठीक है भैया। अब 3 महीना बाद मेरे को अपने पार्टी, मेरा पार्टी यहां पर है, मेरे को अपने पार्टी के पास जाना है और पैसा लेके आना है, बिल दे देंगे, पैसा लेके आएंगे, कलेक्शन करना है। अब मैं भुलक्कड़ आदमी, मैं भूल जाऊंगा। तो होता क्या है, मैं बैंक के पास जाता हूं, मैं बैंक को बोलता हूं ये बिल लो, तुम्हारे पास तो कलेक्शन का सेटअप ऑलरेडी रेडी है, तुम तो अपने कस्टमर लोग को लोन देता है तो कलेक्शन करता ही है, तो तुम वसूली करने में नंबर 1 है, तुम वसूली भाई है भाई, तुम एक काम कर, बैंक को बोलता हूं तुम मेरे लिए जाके कलेक्शन कर लेगा। तो बैंक बोलता हाँ कर लेंगे, मगर फ्री में थोड़ी ना करेंगे। हम भी बोले हम थोड़ी ना फ्री में बोल रहे हैं, हम तो बोल रहे कलेक्शन कर लो मेरे बिहाफ में, कमीशन वमीशन होगा वो दे देंगे, वो टेंशन मत लो। तो होता क्या है प्रैक्टिकली, मैं अपना जो बिल रिसीवेबल है मैं बैंक को दे दूंगा, मैंने डिस्काउंट नहीं कराया, मैंने बैंक को दिया, बैंक मेरा कलेक्शन एजेंट कैसे काम करेगा, वो बिल अपने पास रखेगा, 3 महीना बाद मैच्योरिटी के दिन पार्टी के पास जाएगा, बिल दिखा के पैसा ले आएगा।
और लाके मेरे को क्या देगा, पैसा दे देगा, काम खत्म। और, और या फिर मान लो मेरा पार्टी अगर पैसा नहीं दिया तो डिसऑनर आ गया तो होगा, तो मेरे को आके बोल देगा पैसा नहीं दिया आपका पार्टी, बैंक थोड़ी नहीं लड़ेगा उस पार्टी से आके। तो भैया ये जो बिल मैंने बैंक को भेजा ना, इसको बोलते हैं बिल फॉर कलेक्शन। अब बैंक के व्यू पॉइंट से सोचो, मैंने बैंक को ये जो बिल भेजा, बैंक को ये जो बिल भेजा ना, बैंक के लिए एक तरह का ना टेंशन हो गया। समझो ये टेंशन है, देखो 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 बैंक है ना, बैंक, उसके माथा में एक टेंशन आ गया, विजुअलाइज करना, ये गिर जाएगा टेंशन, मैं पकड़ के बैठा हूं। बैंक के माथा में टेंशन है, क्या बोलते हो, बैंक सोचता रहता है तीन महीना बाद डिस-, अ, तीन महीना बाद पैसा लेके आना, तीन महीना बाद पैसा लेके आना है। और तीन महीना के बाद जैसे ही वो कस्टमर के पास गया और कस्टमर पैसा दे दिया, ये टेंशन उतर गया। समझ रहा है मेरा बात? और अगर मान लो ऐसे टेंशन था, कस्टमर पैसा नहीं भी दिया, टेंशन उतर गया, मैं जाके आ गया, मैं बैंक हूं, मैं कस्टमर के पास गया, कस्टमर पैसा नहीं दिया तो भी टेंशन उतर गया। मैं तो ये ऐसे एक बिल का बात बोल रहा हूं, बैंक के पास तो ऐसे हजारों लाखों लोग आते होंगे, बात समझो। तो बैंक को इस बिल का हिसाब रखना पड़ता है। क्या हिसाब रखना पड़ता है मैं समझाता हूं कि बैंक ये लेता है हिसाब, कितने बिल का टेंशन मैंने अपने माथा में लिया, जरा विजुअलाइज करते रहना, कितने बिल का टेंशन मैंने माथा में ले रखा है। अब उसमें से कुछ बिल मिस हो जाएगा तो गड़बड़ हो जाएगा ना, तो जिस, जिसका बिल का टेंशन ओवर हो जाता है बैंक उसको यहां से हटा देगा, अभी भी इतना टेंशन बाकी है, नहीं समझे। बैंक को ये बिल का हिसाब रखना पड़ेगा, हजारों बिल आते हैं बैंक के पास, तो बैंक को इस बिल का ना हिसाब रखना पड़ेगा कि कितने बिल का जिम्मेदारी उसने लिया कलेक्शन के लिए उसके पास आया है, कितने का कलेक्शन हो गया या फिर डिसऑनर हो गया, मतलब सीधा बात है जिम्मेदारी खत्म, और कितना अभी भी कलेक्शन करना बाकी है। तो बैंक क्या करता है ना, बड़ा मजेदार accounting है, जरा समझना। बैंक बिल फॉर कलेक्शन के नाम का दो account खोल लेता है। एक का नाम रखता है bill for collection asset. Sir लिखना है हमको? नहीं नहीं, मैं लिखाऊंगा, मैं लिखाऊंगा, समझो। बिल फॉर कलेक्शन एसेट और एक का नाम है बिल फॉर कलेक्शन लाइबिलिटी। ये दो account खोल लेता है, दो account. मजेदार, अभी सुनना, सिर्फ दो मिनट सुनोगे सब समझ में आएगा। जिस दिन बैंक को मिलता है ना कलेक्शन करने के लिए बिल, बैंक को कलेक्शन करने के लिए मिला, तो बैंक के पास बिल आया, आया तो बैंक बोलता है bill for collection asset debit कर देता है। मान लो दस लाख का बिल आया तो डेबिट। अब डेबिट किया तो कुछ तो क्रेडिट करना पड़ेगा। सही मायने में सोचो, बैंक को ये जो बिल मिला आज कलेक्शन करने के लिए, उसके लिए ना ही एसेट है ना ही लाइबिलिटी है, पर पहले वो बोलता है बिल मिल गया डेबिट कर दो, और बैंक बोलता है कि हमको बिल्स फॉर कलेक्शन जाके कलेक्ट करके ना आना है तो I am liable to do this work, तो उसके लिए क्रेडिट कर देता है। मजाक वाला एंट्री है, bill for collection asset account debit कर देता है और लाइबिलिटी account क्रेडिट कर देता है। अल्टीमेटली सेम ही account है ना, मतलब ये लोग पोस्टिंग कैसे करता है, bills for collection asset account debit to bills for collection liability, और लाइबिलिटी account में जाके by bills for collection asset account डाल देगा।
मतलब ये कलेक्शन करने के लिए भेज दिया, ये कलेक्शन करने के लिए भेज दिया। अब मान लो इसमें से 4 लाख का कलेक्शन हो गया, जिस दिन जिम्मेदारी लिया था ये एंट्री बनाया था, कलेक्शन हो गया मतलब जिम्मेदारी पूरा हो गया, तो लोग रिवर्स एंट्री मार देता है। रिवर्स एंट्री नहीं समझा, bills for collection liability debit to bills for collection asset, कि जिम्मेदारी पूरा। तो bills for collection liability to bills for collection asset, तो एसेट account में by bills for collection liability account 4 lakh मारेगा कि भैया वो कलेक्शन हो गया, ऑनर हो गया बिल, इसको ऑनर बोलते हैं तुम लोग। और लाइबिलिटी account में ऐसे लिखेगा bills for collection liability, bill honour हो गया 4 लाख का। अब मान लो 2 लाख का बिल डिसऑनर हो गया, जब डिसऑनर हो भी गया किंतु बैंक तो अपना काम कर लिया, बैंक टेंशन लिया था 10 लाख का, जो ऑनर हो गया ठीक है टेंशन उतर गया, अगर डिसऑनर भी हो गया तो भी टेंशन उतर गया ना, क्योंकि बैंक का काम था जाके पैसा मांग के लेके आना, बैंक गया तो सामने वाला पैसा नहीं दिया तो क्या करें, तो बैंक बोलता अब ये मेरा टेंशन नहीं है, मैं तो कलेक्शन कर, का, का, काम करके आ गया। तो बैंक सेम एंट्री करता है उल्टा, ये भाई bills for collection liability to bills for collection asset, मान लो 2 लाख का है तो सेम एंट्री बैंक मारे, उल्टा एंट्री। भैया बोलना क्या चाह रहे हो, फालतू बात कर रही हो, कोई accounting हुआ क्या? मतलब जिस दिन बैंक के पास बिल आया कलेक्शन करने के लिए, उस दिन बैंक करता है bills for collection asset to bills for collection liability. हम्म, और अगर फ्यूचर में जाके ऑनर हुआ तो भी रिवर्स एंट्री, हम्म, डिसऑनर हो गया तो भी रिवर्स एंट्री, हम्म, और फिर क्या होता है सर, बैलेंस। देखो यहां पर बाई बैलेंस कैरेट डाउन 4 लाख बच रहा है और इधर बच रहा है टू बैलेंस कैरेट डाउन 4 लाख रुपया। बात समझो थोड़ा सा, फिर क्या समझू मैं बात, बात समझने क्या, देखो एसेट account में 4 लाख का डेबिट बैलेंस है पर लाइबिलिटी account में क्रेडिट बैलेंस है। समझो इस account से समझ में क्या आता है, बैंक समझाना चाह रहा है कि हमने 10 लाख का बिल्स फॉर कलेक्शन का जिम्मेदारी लिया था, जिसमें से 6 लाख का जिम्मेदारी तो हमने पूरा कर दिया, अभी भी 4 लाख का जिम्मेदारी पूरा करना बाकी है, कलेक्ट करना बाकी है। समझ में आ रहा है? हाँ, अगर मान लो बैंक आज के दिन में एक ट्रायल बैलेंस बनाने जाए, लॉजिकली ट्रायल बैलेंस समझते हो ना, डेबिट क्रेडिट समझो, तो bills for collection asset account का बैलेंस 4 लाख है, लाइबिलिटी का भी 4 लाख है, अल्टीमेटली तो कट जाएगा ना, मतलब ये बैलेंस शीट में नहीं आएगा। मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं, 4 डेबिट 4 क्रेडिट कट गया ना, तो बैलेंस शीट में लिखने का जरूरत नहीं है। हाँ, मगर हम लोग बैलेंस शीट में तो नहीं दिखाते हैं, पर इसको बैलेंस शीट के नीचे जरूर दिखाते हैं। मतलब आप जो banking रेगुलेशन एक्ट के हिसाब से बैलेंस शीट का जो फॉर्मेट दिया है ना, उसमें ये लोग क्या किया है, बैलेंस शीट के नीचे बोलता है बिल्स फॉर कलेक्शन दिखाना है, उसका अमाउंट। बैलेंस शीट खत्म होने के बाद उसके नीचे, इसको हम लोग बोलते हैं ऑफ बैलेंस शीट आइटम। ये बैलेंस शीट नहीं, बैलेंस शीट के बाहर। सर क्यों?
क्योंकि भैया डिस्क्लोजर पॉलिसी के तहत accounts में क्या होता है ना, जितना ज्यादा डिस्क्लोज हो सके देना चाहिए। तो भैया हम लोग यहाँ पर अपने बैंक में भी तो बहुत लोग पैसा इन्वेस्ट किए होंगे, तो जो लोग पैसा लगा रखे उनको बताना चाह रहे हैं देखो हमने ये जिम्मेदारी ले रखा है, बैंक दिखाना चाहता है ये बिल्स फॉर कलेक्शन का जिम्मेदारी हम ले कर रखे हैं। अच्छा मतलब bills for collection balance sheet में नहीं आएगा भैया? नहीं, वही तो बोला बैलेंस शीट में नहीं आएगा, बैलेंस शीट के नीचे बाहर आता है, उसको ऑफ बैलेंस शीट, इतना नाम जरूरत नहीं, फिर भी थोड़ा स्टाइल में बोल दिया, उसको ऑफ बैलेंस शीट आइटम बोलते हैं। अच्छा भैया ठीक है, भैया इसका नोटिंग करा दोगे मेरे को प्लीज? नोटिंग भी चाहिए। हाँ भैया, नहीं तो क्या नोटिंग नहीं करेंगे क्या? हम्म, तो मैं नोटिंग करा दूं। तुम लोग हेडिंग लगा लिया concept 9 bills for collection लगा लिया ना? तो अगर हेडिंग लगा लिया तो लिखो, चलो आगे मैं लिखवा देता हूं सर, लिखो दो line. If any bill is held by bank, if any bill is held by bank for collection on behalf of its, on behalf of its customer, on behalf of its customer on commission basis, then it should be disclosed, then it should be disclosed outside balance sheet, because क्यों? It is not an asset. आप सोचो बैंक के लिए एसेट थोड़ी नहीं है, वो उसका बिल थोड़ी नहीं जो उसके लिए एसेट है। और लाइबिलिटी, बैंक का लाइबिलिटी भी नहीं है, बैंक को थोड़ी ना पैसा देना है, बैंक तो कलेक्शन एजेंट के हिसाब से काम कर रहा है इस केस में, कलेक्शन ऑफ बिल के केस में। The following two accounts, the following two accounts are maintained by a bank, are maintained by a bank for accounting of these bills, for accounting of these bill.
एक तो है bills for collection asset account बनेगा, थोड़ा बीच में करके बना देते हैं, ठीक है। और एक दो तीन, चलो नीचे ही बना देते हैं। और एक बनेगा bills for collection liability account, एक एसेट है और एक लाइबिलिटी है। हम्म, अब थोड़ा देर पहले जो मैं समझा रहा था ड्राइंग से, आपको समझ में आना चाहिए। अगर ये account है, सुनना, ये जो मैं, मैं मिटा दिया यहां पर, एसेट में डेबिट बैलेंस आता है और लाइबिलिटी में क्रेडिट, तो कोई भी account का ओपनिंग बैलेंस हो ही सकता है। तो एसेट account में अगर ओपनिंग बैलेंस दिखेगा तो टू बैलेंस ब्रॉट डाउन लिख देना, ठीक है ना, डेबिट बैलेंस, एसेट में डेबिट बैलेंस होता है। और लाइबिलिटी account अगर दिया उसका ओपनिंग बैलेंस भी देगा तो क्रेडिट बैलेंस दे देगा, to balance brought down, debit और क्रेडिट बैलेंस हो जाएगा सर, ओपनिंग बैलेंस यही है सर। जिस दिन हमने न्यू बिल भेजा है कलेक्शन के लिए, कलेक्ट हुआ नहीं है, कलेक्शन के लिए भेजा न्यू बिल, उस दिन enter bills for collection asset to bills for collection liability. Exam में तो पूरा पूरा लिखना पड़ेगा, मैं यहां थोड़ा शॉर्ट में लिख दिया, bills for collection asset to bills for collection liability, bracket में यहां मेंशन कर दो ये न्यू बिल है, या हाइफन देके लिख दो न्यू बिल का, bills for collection asset to bills for collection liability. तो bills for collection liability account में जाके लिखेंगे by bills for collection asset, by bills for collection asset account, ठीक है। ये कौन सा था? न्यू बिल, जो न्यू बिल आया हमारे पास, पहले न्यू बिल आया, बात समझ गया। अब फ्यूचर में दो ही हो सकते हैं, या तो बिल कलेक्ट हो जाएगा मतलब ऑनर हो जाएगा, और या तो डिसऑनर हो जाएगा, दोनों में उल्टा एंट्री मारना है, नहीं समझा? तो मान लो आज के दिन बिल कलेक्ट हो गया या डिसऑनर हो गया, तो रिवर्स एंट्री क्या होगा? Bills for collection liability to bills for collection asset, bills for collection liability to bills for collection asset. और इसमें दोनों का ही पोस्टिंग हो जाएगा, अगर कलेक्शन दिया तो भी आ जाएगा यहीं पर ही, और डिसऑनर बोल रहा है तो भी।
दोनों के लिए सेम रिवर्स एंट्री है, तो एक ही में खत्म करो mark. Bills for collection liability to bills for collection asset, collection मतलब ऑनर भी हो जाएगा और डिसऑनर भी, दोनों उल्टा एंट्री है। और यहां पर भी वही हो जाएगा, bills for collection liability to bills for collection asset, तो एसेट में लिखेंगे by bills for collection liability account, by bills for collection liability account. ये लो जी कलेक्शन का फिगर आ गया, और एक है डिसऑनर का, डिसऑनर हो गया। बस लास्ट में आपको क्या करना है, बैलेंस करना है अपना account. ये बैलेंस रिप्रेजेंट क्या करता है, ये बैलेंस रिप्रेजेंट कर रहा है अभी भी कितना जो बिल अपने पास पड़ा हुआ है जो ना ही कलेक्ट हुआ है ना ही डिसऑनर हुआ है, और इसको बैलेंस शीट के नीचे दिखाते हैं as a off balance sheet item. यहां पर अब एसेट में डेबिट बैलेंस आएगा तो लाइबिलिटी में क्रेडिट बैलेंस। सर सुनो ना, ऐसे बात नहीं चलेगा, जब तक आप एक सम नहीं दिखाएंगे तब तक होगा नहीं। हाँ इसका तो बहुत डिफिकल्ट सम आता है, मेरे को तो आपको दिखाना ही पड़ेगा। हाँ भैया दिखाओ तो, देख लिया तुम, देखो मैं इस स्क्रीन पे 10 सेकंड के लिए छोड़ रहा हूं, कुछ छूटा हुआ है तो कर लो कॉपी, नहीं तो पॉज करके लिख लो। अब अगले सिम स्क्रीन में 10 सेकंड रुक रहा हूं, कुछ छूटा है तो कंप्लीट कर लो। 10 सेकंड क्या रुकना है, तुम पॉज करो लिख लो, फिर आगे देखो, नहीं चलो पॉज, हम्म, अब फ्रीज हो, अनफ्रीज कर देते, हो गया सर, हो गया सर, हो गया सर, हो गया, चलो आगे, हो गया ना, आगे चलो। चलो सर कहाँ चले गए, सम करना था ना, तो एक सम करा देता हूं मैं। देखो कैसा आता है, देखो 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 आ गया सम नंबर 14। ये सब का एक ही सम होगा भाई, उससे ज्यादा नहीं कराने का है। हाँ ये सब क्या होता है ना, बच्चे लोग छोड़ के चले जाते हैं, आया तो फ्री का मार्क्स है। From the following details prepare bill for collection accounts, मतलब बिल्स फॉर कलेक्शन एसेट भी बनाना है, लाइबिलिटी बनाना है। In general ledger of ABC bank limited 1617, मतलब 1416 ओपनिंग है, 31/3/17 क्लोजिंग है। देखो क्या बोल रहा है, 1416 को ओपनिंग बैलेंस दिया है, तो मजा का बात है, एसेट लाइबिलिटी दोनों का बैलेंस सेम होता है, तो एसेट account का भी 5 लाख बैलेंस है, लाइबिलिटी का भी 5 लाख है। Bills receive for collection, new bill मिला है, bills for collection asset to bills for collection liability, और कलेक्टेड और डिसऑनर्ड है वही दो तो देगा, ठीक है, हंसने का बात नहीं है। तो रिवर्स होगा, bills for collection liability to bills for collection asset, sum खत्म हो जाएगा। सर आप सच बोल रहे हो, ये सिलेबस का पार्ट है, बुक खोल के देख लो। नहीं सर मतलब भरोसा तो है, तो भैया syllabus का पार्ट है इसलिए तो करा रहा हूं सर। ये सब इजी इतना देगा, आता है बच्चे, हाँ छोड़ने से नहीं चलेगा, आएगा बिल्कुल। क्या नाम है इसका? ABC bank limited. अब इंस्टीट्यूट यही सब देता है ना जो आप छोड़ के जाते हो एग्जाम में। मैं ना बीएफसी लिख रहा हूं, तुम समझ जाना। अब उतना बड़ा बड़ा लिखने का मन नहीं करता सर, हमको भी मन नहीं करता, तुमको तो मार्क्स चाहिए रे, तुम नहीं लिखेगा तो तुम्हारा तो बंटा धार है। हम्म, मेरा तो बेड़ा पार है। बिल्स फॉर कलेक्शन एसेट और बिल्स फॉर कलेक्शन लाइबिलिटी, दो account खोल लो मन्ना, दो account खोल लो, कोई घबराने का बात नहीं है सर। दो account चुपचाप खोल लो, दो account खोल लो, डेबिट क्रेडिट, डेबिट क्रेडिट, ठीक है। हाँ, अब क्या करना है सर, पहले ओपनिंग बैलेंस 5 लाख बोला वन फोर सिक्सटीन को, तो डेट वन फोर सिक्सटीन है, opening balance to balance brought down 5 lakh, liability में क्रेडिट बैलेंस होगा वन फोर सिक्सटीन ओपनिंग डे में, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन 5 लाख। बाकी ट्रांजैक्शन ड्यूरिंग द ईयर का है, उसका कोई डेट नहीं देता तो हम लोग भी नहीं लिखेंगे, छोड़ दो, उसका नहीं है। मतलब ये जो बिल रिसीव है फॉर कलेक्शन 60 लाख का, एंट्री है bills for collection asset to bills for collection liability account. ये आपका न्यू बिल है 60 लाख का, और यहां पर बिल्स फॉर कलेक्शन लाइबिलिटी में क्या पोस्टिंग करोगे? Bills for collection asset to liability, liability में by bills for collection asset account. हाँ, न्यू बिल 60 लाख का एंट्री कर दो। इससे आसान accounting पूरे चैप्टर में और कहीं नहीं है सर। ऐसा छोटा छोटा एक दो जगह और है accounting, आऊंगा मैं आगे आगे, हाँ आपको भी मजा आएगा। अब उसके बाद कलेक्टेड और डिसऑनर है, दोनों के लिए रिवर्स एंट्री है, यानी bills for collection liability to bills for collection asset. Underline कर लो, एक तो है जो कलेक्शन हो गया जिस बिल का, और एक है जो डिश ऑनर हो गया, डिश ऑनर। कलेक्शन कितने का था? 51 लाख और 6 लाख, नहीं समझा, 51 लाख का कलेक्शन, 6 लाख का dishonour. Bills for collection liability to bills for collection asset, तो एसेट में मैं लिखूंगा by bills for collection liability, asset account में मैं लिखूंगा by bills for collection liability account. हम्म, एक कलेक्शन हो गया है, इनमें से 51 लाख का तो कलेक्शन हो गया, और जो डिसऑनर हो गया उसको भी हटाओ यहां से, डिसऑनर हो गया, डिसऑनर कितने का है? छह लाख का। बस हो गया सर, हो गया। बस ईयर के एंड में आप बैलेंस कर लोगे, बाय बैलेंस कैरेट डाउन। ये है 65 लाख माइनस 57 लाख, यहां तो 8 लाख बच रहा है, ठीक है ना। टोटल लिख लेना 65 लाख का, कितना डिफिकल्ट है। ओहो वेरी डिफिकल्ट account सर, पसीने छूट गए सर, पसीने छूट गए। इधर आओ, थर्टी फर्स्ट मार्च सेवनटीन है, हाँ सेवनटीन, सिक्सटीन नहीं है। ईयर एंड में टू बैलेंस कैरेट डाउन तीन पांच आठ लाख, इधर भी सेम आएगा बैलेंस। ये तो लॉजिक आप समझ ही गए होंगे, सेम एंट्री हो रहा है तो बैलेंस भी सेम आएगा, बट ऑपोजिट डायरेक्शन। भैया बैलेंस शीट में कहां दिखाते हैं? बैलेंस शीट के अंदर नहीं आता, बैलेंस शीट के नीचे आता है, जहां बैलेंस शीट खत्म होता है उसके नीचे बिल्स फॉर कलेक्शन बोल के 8 लाख दिखाएंगे। इसको ऑफ बैलेंस शीट आइटम बोलते हैं। सर ये तो मतलब कुछ ही नहीं है accounting में। हाँ अब यही सब मान लो 4 नंबर के लिए देता था, फ्री का 4 नंबर नहीं है, हाँ 6 नंबर के लिए भी दे देता, मैंने कई बार देखा है सेम सम को। 4 नंबर का औकात क्या है, उससे ऊपर, ऊपर का नहीं है, किंतु फ्री का मार्क्स है। मान लो आप करके नहीं गई है और एग्जाम में ये आ गया, इतना आसान सम छोड़ने में कितना बुरा लगेगा बोलो तो, बाद में जिस दिन पता चले हाय राम इतना ईजी था, छोड़ के चले गए थे हम, वही बात है। ठीक है सर, तो आज मैं इतना ही रखता हूं सर, छोटे छोटे क्लास का मजा लो। आज मैं इतना रखता हूं, पूरा रिवाइज करो, फिर आगे के क्लास देखो।